नामांकन के निकली है। सीधे चलते हैं कृष्णा नगर की गलियों में। हमारे सहयोगी अंजना ओम कश्यप मौजूद हैं यहां पर, उनके बगल में है डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन निरंतर कृष्णा नगर से जीतते आए हैं, हालांकि इस बार वो एमपी भी हैं, लेकिन डॉक्टर हर्षवर्धन के लिए मशहूर है कि कृष्णा नगर में उनको कभी कोई नहीं हरा सकता। और उनके साथ जीप में सवार हैं Kiran Bedi. वक्त की पक्की है, जो समय दिया उस समय पर निकली। लोगों का हुजूम, लोगों की भीड़। हमारे सहयोगी अंजना ओम कश्यप इस वक्त हमारे साथ हैं। अंजना, क्या हो रहा है यहां पर? देखने में तो काफी भीड़ दिखाई दे रही है।
बिल्कुल भीड़ तो दिखाई दे रही है निशांत, लेकिन हम जहां से मौजूद हैं आप कह सकते हैं बर्ड्स आई व्यू, हम ऊपर से छत से देखने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि चाय की दुकान पर, मोहल्ले के मचान पर आज तो Kiran Bedi का जिक्र जरूर कृष्णा नगर में है, लेकिन क्या उस तरह की भीड़ है जैसी डॉक्टर हर्षवर्धन पर हुआ करती थी? सुबह भी है, ठंड भी है। एक बार नजारा जरा आपको यहाँ से दिखाते हैं, यहाँ से साफ दिखाई दे रहा है किस तरह से लोग इकट्ठा होने तो शुरू हुए हैं, लेकिन ये वो हिस्सा है, यहाँ से लगभग शुरू हो रहा है काफिला निशांत और दूसरे हिस्से तक जाते हुए दिख रहा है। डॉक्टर हर्षवर्धन जिनका ये इलाका है, जो यहाँ पर रहते हैं, जिन्होंने वर्षों से यहाँ पर काम किया हुआ है, उनके नाम पर आज भी लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं। Kiran Bedi का भी नाम यहाँ पर लिया जा रहा है, Kiran Bedi विजयी हो और तमाम विक्ट्री के नारे लगाए जा रहे हैं। जैसा कि तस्वीरों में आप देख पा रहे होंगे, महेश गिरी, विजय गोयल, डॉक्टर हर्षवर्धन, Kiran Bedi, ये काफिला अब आगे बढ़ रहा है नेताओं का। और Kiran Bedi के लिए शायद उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा दिन, नामांकन दाखिल करने के लिए वो यहाँ से रवाना हो रही हैं, लेकिन इसी के साथ एक नए आगाज की तरफ कृष्णा नगर बढ़ रहा है निशांत, और आप कह सकते हैं कि एक नया पन्ना अब यहाँ के इतिहास में लिखा जाएगा, क्योंकि कृष्णा नगर डॉक्टर हर्षवर्धन के नाम के साथ जुड़ा हुआ था। जिस घर पे हम खड़े होकर इस वक्त चैट दे रहे हैं वहां पर भी लोग बस डॉक्टर हर्षवर्धन का नाम ले रहे हैं, लेकिन अब यहाँ से एक नया पन्ना खुलेगा Kiran Bedi के नाम का। निशांत।
अंजना, मैं एक चीज जानना चाहूंगा, Kiran Bedi के लिए मशहूर है कि वो वक्त की बड़ी पक्की हैं, तो अगर भीड़ की बात की जाए तो वो इंतजार वगैरह नहीं करती हैं। जैसे कुछ रैलियों में, मैं सीधे सीधे नाम नहीं लेना चाहूंगा, नेता इंतजार करते हैं भीड़ कब आएगी तब हम निकलेंगे, 2 घंटे 3 घंटे डिले चलता रहता है। यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा।
बिल्कुल, बल्कि मेरी थोड़ी देर पहले जब डॉक्टर हर्षवर्धन से भी बात हुई तो उन्होंने यही बताया कि टाइम से सब कुछ होना है और ये कहा गया है मैं भी जल्दी से निकल रहा हूँ। यहाँ पर वो पहुंचे, महेश गिरी थोड़ा पहले आ गए थे और जैसे कि डॉक्टर हर्षवर्धन का बस इंतजार ही हो रहा था, दूसरी तरफ से विजय गोयल पहुंचे और इकट्ठा सारे निकल गए हैं। इन्होंने इंतजार नहीं किया कि धीरे धीरे लोग इकट्ठा हो, भीड़ हो, मजमा हो, शक्ति प्रदर्शन किया जाए, सीधे उन्होंने शुरुआत कर दी। जैसे वक्त उनका हुआ, यहीं पर इस जो जगह हम यहाँ पर मौजूद हैं आपको दिखा दें, लाला लाजपत राय की मूर्ति यहाँ पर है। उनकी मूर्ति को उन्होंने पहले गमछे से पोंछा, उसे साफ किया निशान, उसके बाद यहीं से वो निकली उस समय ये पूरी की पूरी ये जो मजमा था यहीं पर था, सीधे बगल में यहाँ पर गाड़ी पर बैठी और फिर ये काफिला देखिए अब आगे बढ़ता हुआ यहाँ पर पहुंचा है। धीरे धीरे ये काफिला आगे बढ़ रहा है, लेकिन अभी से ही थोड़ा सा ट्रैफिक को भी दिक्कत हो रही है। लेकिन ये देखिए ये आगे का हिस्सा, वो काफिला उसी तेजी और रफ्तार के साथ आगे बढ़ रहा है। तो ये सड़क कम से कम हम कह सकते हैं यहाँ से निशांत हमारे दर्शक पूरा अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी भीड़ है, कितने लोग उनके साथ हैं, क्योंकि शुरुआत से लेकर अंत तक की तस्वीर यहाँ से रोड की आपको दिखाई दे रही होगी। लगभग आप कह सकते हैं 100 मीटर के आसपास ये जो भीड़ है, जो जनता है, जो बीजेपी की टोपियां और झंडे लगाए लोग हैं, वो उनके साथ जा रहे हैं। तो बस ये वो हिस्सा है सड़क का जो आप देख रहे हैं। इंतजार नहीं किया, ये आपने बहुत सही कहा। और पूरे रास्ते में निशांत सबसे दिलचस्प है, जब वो आती रही अपने घर से, उदय पार्क से, पूरे रास्ते में बिल्कुल उस मूड में नजर आई। उन्होंने अखबार वाले से बात की और कहा कि कोई आपसे पैसे तो नहीं मांगता, जिस जिसको अखबार देते हैं वो पैसे आपको देता है।
जी
फिर एक जगह वो सफाई कर्मचारी से भी बात करती नजर आई। फिर एक किसी ने हेलमेट नहीं पहनी हुई थी, उन्होंने टोक कर बोला कि हेलमेट कहाँ है। तो दिल्ली और कैसे उसको और बेहतर बनाया जा सके, इस रास्ते पे भी उन्हें भी एहसास था कि कैमरा, मीडिया सब कुछ उनके साथ है, तो सब कुछ वो होता चला हुआ वो यहाँ पर पहुंची है और अब ये काफिला आगे बढ़ रहा है।
जी जी, मैं अंजना आपके पास आ रहा हूं, आज आपसे बहुत लंबी बातचीत करनी है, मैं आपके पास आ रहा हूं, लेकिन बड़ा खूबसूरत बताया अंजना ने अभी उदय पार्क से जब वो आ रही थी, बीजेपी के लिए क्या सत्ता का उदय होगा यहां पर इस किरण से?
निशांत।
सवाल बड़ा है, जवाब।